Mutual funds versus real estate भी काफ़ी ज़्यादा चलता रहता है, काफ़ी सारे यूट्यूबर भी Real Estate को बैठ के प्रमोट करते रहते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि कुछ टॉप सिटीज़ जो है इंडिया के अंदर में, अगर वहाँ पे mutual funds में इन्वेस्ट करें तो, या फिर mutual funds के अंदर तो सबको पता है हर जगह पे एक ही टाइप का रिटर्न रहता है, लेकिन Real Estate के अंदर में हर जगह पे एक टाइप का रिटर्न नहीं रहता है। प्लस Real Estate के अंदर में हमें पता है mutual funds के अंदर में या फिर इक्विटी के मार्केट के अंदर में भी स्कैम हो जाते हैं कभी-कभी, लेकिन जो लेवल पे स्कैम Real Estate के अंदर में होता है, जो लेवल पे धोखाधड़ी Real Estate के अंदर में होती है, बहुत ही हैवी, बहुत ज़्यादा। प्लस mutual fund के अंदर में काफ़ी कम अमाउंट से हम पैसा इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, Real Estate में नहीं कर सकते हैं। प्लस बहुत सारी चीज़ें हैं जो समझनी होती है, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्चे लगते हैं जो Real Estate के अंदर में लगते हैं और mutual fund के अंदर में नहीं लगते हैं। बहुत हेक्टिक होता है Real Estate के अंदर इन्वेस्टमेंट करना, mutual fund के अंदर बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। ये सारी चीज़ें तो है ही है ही। यहाँ पे हम प्रॉपर रिटर्न्स के बेसिस पे देखते हैं कि क्या बेहतर है। mutual funds के अंदर में ग्रोथ फंड्स जो होते हैं उसके अंदर में सिर्फ हम रिटर्न्स देखते हैं एक तरीके के, जितना हमारी एनएवी बढ़ रही है। लेकिन जब mutual funds के अंदर बात, Real Estate के अंदर जब हम बात करते हैं तो दो तरीके के रिटर्न को हमको कैलकुलेट करना पड़ता है। एक तो रेंटल यील्ड, कि जो हमने घर खरीदा उस पे अब उसको अगर रेंट पे लगाया तो कितना पैसा आ रहा है, तो वो रेंटल यील्ड हो गया। प्लस उस घर का जो प्राइस एप्रिसिएशन भी हो रहा है, उसका दाम भी बढ़ रहा है, तो ये दोनों को मिला के कितना रिटर्न बन रहा है इस चीज को देखते हैं। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे दिल्ली की, तो दिल्ली के अंदर में जो एवरेज रेंटल यील्ड है लास्ट सेवन इयर्स का डेटा ये हम चेक कर रहे हैं, वो यहाँ पे 6% के लगभग आसपास है। प्लस यहाँ पे जो प्राइस एप्रिसिएशन है दिल्ली के अंदर में एवरेजली वो बहुत ज़्यादा कम है, 1-2% के पास ही यहाँ पे एप्रिसिएट हो रहा है प्राइस। तो टोटल रिटर्न्स जो है दिल्ली के अंदर में लास्ट सेवन इयर्स में जो Real Estate के अंदर में एवरेजली वो 7.3% के आसपास बने हैं। इसी के तरह अगर मुंबई की हम बात करते हैं तो मुंबई के अंदर में 3% के आसपास एवरेजली रेंटल यील्ड है। मतलब जितना इन्वेस्टमेंट हम कर रहे हैं Real Estate में उसके अगेंस्ट में जो हर महीने रेंट हमें मिलता है वो सिर्फ 3% के आसपास लगभग होता है साल का, साल का 3%। प्लस यहाँ पे एप्रिसिएशन जो है वो भी 3% के आसपास ही हमें देखने को मिलती है। तो टोटल 7% के आसपास ही रिटर्न्स हमें यहाँ पे भी देखने को मिले हैं एवरेजली लास्ट सेवन ईयर्स में। अब देखो दिल्ली के अंदर में क्या है, जितना पैसा हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके अगेंस्ट में रेंटल यील्ड ज्यादा मिल रही है, प्राइस एप्रिसिएशन कम मिल रहा है। लेकिन मुंबई के अंदर में हमें प्राइस एप्रिसिएशन और रेंटल यील्ड दोनों लगभग बराबर मिल रहा है, इसलिए टोटल रिटर्न्स दोनों के सेम है। वहीं अगर हम बात करते हैं कोलकाता की, तो यहाँ पे हमें अच्छी रेंटल यील्ड भी मिल रही है और अच्छा प्राइस एप्रिसिएशन भी मिल रहा है। तो यहाँ पे लगभग 9.77%, 10% के आसपास का दोनों मिलाकर रिटर्न्स कोलकाता के अंदर में Real Estate में मिल रहे हैं। वहीं बेंगलुरु अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे भी 10% से ऊपर के हमें रिटर्न्स मिल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे प्राइस एप्रिसिएशन भी अच्छा हो रहा है 6% के आसपास और चार साढ़े चार परसेंट के आसपास रेंटल यील्ड भी मिल रही है, तो यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा खासा Real Estate में दस परसेंट तो मैं काफ़ी अच्छा मानूंगा, क्योंकि यहाँ पे सात छः आठ परसेंट से ऊपर नहीं जाता है Real Estate के अंदर में रिटर्न्स। इसके बाद अगर चेन्नई का देखते हैं तो यहाँ पे रेंटल यील्ड काफ़ी अच्छी है, पाँच परसेंट के आसपास है, तीन परसेंट के आसपास, प्राइस एप्रिसिएशन भी हो रहा है, तो आठ साढ़े आठ परसेंट के आसपास यहाँ पे रिटर्न्स बन रहे हैं चेन्नई के अंदर में। तो जो टॉप सिटीज हैं, दिल्ली के अंदर में देखें तो सात परसेंट के पास, मुंबई के अंदर देखें वहां पे भी सेवन परसेंट, कोलकाता के अंदर टेन परसेंट, बैंगलोर के अंदर टेन परसेंट एंड चेन्नई के अंदर भी एट, एट मतलब आठ साढ़े आठ परसेंट के आसपास मिल जाती है। तो ये है टॉप सिटीज के अंदर में, और एवरेजली हम पूरे इंडिया का भी यही लेके चल सकते हैं, छह परसेंट से लेके दस परसेंट तक प्राइस एप्रिसिएशन होता है Real Estate के अंदर में, जगह के अकॉर्डिंग, डिपेंडिंग कि कहाँ पे। अब कहीं पे आपने जमीन खरीदी और आपका किस्मत इतना बढ़िया था कि वहां से हाईवे निकल गया, तो प्राइस फटाक से बढ़ जाएगा, फोर लेन निकल गया, बगल में एयरपोर्ट बन गया, तो अगर ऐसी चीजें होती हैं तो एप्रिसिएशन काफी ज्यादा हो जाता है। लेकिन ये लॉजिकल चीजें नहीं है, क्योंकि ये हर किसी के साथ नहीं हो सकती, क्या हर किसी के साथ नहीं हो सकती? तो ऐसी चीजें अगर एक नॉर्मल एवरेजली व्यू हम देखें तो वो छह से दस के बीच में ही होती है। लेकिन mutual fund की बात करते हैं, अगर हम इंडेक्स फंड के अंदर भी नॉर्मल जो 50 निफ्टी 50 इंडेक्स फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, वहां भी साढ़े बारह तेरह परसेंट का रिटर्न मिला है, पिछले दस सालों में मिला है साढ़े बारह तेरह परसेंट, पंद्रह परसेंट तक भी चला जाता है कभी कभी। अगर उससे पहले के दस साल देखें तो वहां पे अराउंड अठारह बीस परसेंट तक निफ्टी फिफ्टी के अंदर में ही सिर्फ रिटर्न मिला है। Small cap, mid cap, large cap सब के अंदर देखें तो काफी, मतलब बारह परसेंट से तो ऊपर ऊपर रिटर्न हमारी जो इंडिया के अंदर में इंडेक्स फंड्स हैं वो दे दे रही हैं। लार्ज कैप, मिड कैप उससे बेहतर, स्मॉल कैप उससे बेहतर, और actively managed small cap mid cap funds तो और ज्यादा बेहतर दे रही है लॉन्ग टर्म में। तो यहीं पे उम्मीदन आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि हमें Real Estate के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। खासकर मान लो अगर हमारे पास एक करोड़ रुपए हैं, एक करोड़ का Real Estate खरीदे या एक करोड़ का म्यूचुअल फंड खरीदे, मेरा आंसर होगा कि हमें एक करोड़ mutual funds के अंदर पहले इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मेरे पास अगर दस करोड़ रुपए है, अगर मेरे पास दस करोड़ रुपए है तो मैं जरूर उसको डिवाइड करूंगा गोल्ड के अंदर में, Real Estate के अंदर में और इक्विटी के अंदर में, mutual funds के अंदर में या स्टॉक मार्केट के अंदर में, ठीक है। अगर दस करोड़ होंगे तो। लेकिन अगर मेरे पास एक ही करोड़ है तो मैं सिर्फ उसको इक्विटी के अंदर ही इन्वेस्ट करूंगा, क्योंकि मुझे चाहिए ग्रोथ, ताकि पैसे और बढ़ सके। थोड़े पैसे और बढ़ेंगे तो फिर मैं उसको डाइवर्सिफाई करने के बारे में और ज्यादा एसेट्स क्लास के बीच में सोचूंगा। अगर मेरे पास कुछ भी पैसा नहीं है, मैं महीने के पाँच हजार दस हजार बचाना चाहता हूँ, मेरे पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं है इक्विटी से बेहतर रिटर्न बेहतर सुरक्षा के साथ और कहीं पे मिल ही नहीं सकता। तो इन सब कारण से जो mutual funds है वो प्लस पॉइंट ले जाता है Real Estate के ऊपर।